नमस्कार, मैं हूं अरुण, आप देख रहे हैं स्वराज जनता मांगे जवाब में आपका स्वागत है। रायपुर दक्षिण विधानसभा सीट पर एक बार फिर कमल खिल गया है। भाजपा प्रत्याशी ने बड़ी जीत दर्ज की है। बीजेपी के सुनील सोनी ने congress के आकाश शर्मा को बड़े अंतर से हरा दिया है। जीत हार का अंतर निकाला जाए तो वो congress प्रत्याशी को मिले वोटों से भी ज्यादा है। बहरहाल इस जीत से बीजेपी खुश है तो congress आत्ममंथन के लिए तैयार है। पहले देखिए रिपोर्ट, उसके बाद आज हम हार जीत के कारणों पर विशेष पैनल के साथ चर्चा करेंगे। बीजेपी विधायक बृजमोहन अग्रवाल के सांसद चुने जाने के बाद खाली हुई रायपुर दक्षिण विधानसभा सीट एक बार फिर बीजेपी के खाते में है। यहां से सुनील सोनी ने 46,167 मतों से जीत दर्ज की है। यहां उपचुनाव में करीब 50% मतदान हुआ था। इसे बीजेपी की बड़ी जीत कहा जा रहा है, क्योंकि यहां जीत के अंतर के वोट congress प्रत्याशी आकाश शर्मा को मिले वोट से कहीं ज्यादा है। आलम यह रहा कि महापौर एजाज ढेबर और प्रमोद दुबे के वार्ड में भी भाजपा को लीड मिली है। भाजपा प्रत्याशी सुनील सोनी ने शुरुआत से लेकर आखिरी यानी 19वें राउंड तक अपनी लीड बरकरार रखी। इस जीत से बीजेपी में जश्न का माहौल है।
विधानसभा चुनाव का मतगणना पूरा हो चुका है और भारतीय जनता पार्टी 46,000 से भी ज्यादा मतों से यहाँ पर जीती है। जितना congress को वोट नहीं मिला है, congress को 42,000 वोट मिला है, उससे ज्यादा भारतीय जनता पार्टी जीत दर्ज कराई है 46,000 से।
मैंने पहले भी कहा था, आज भी इस बात को कह रहा हूं कि हम और बृजमोहन जी मिलकर तेजी से विकास करेंगे। पैसे की कमी नहीं होगी और नीयत भी हमारी साफ है। और इस विधानसभा के अंदर में मैं सभी भाई बहनों को, सभी नौजवान साथियों को, बुजुर्गगण को, सबको बहुत बहुत धन्यवाद, आभार व्यक्त करता हूं।
उपचुनाव में congress को कड़े मुकाबले की उम्मीद तो थी, लेकिन शायद उसके नेताओं ने ऐसी एक तरफा हार के बारे में सोचा नहीं होगा। ये हार congress के लिए सिर्फ एक विधानसभा सीट की हार नहीं, ये हार congress खेमे में निराशा लाने वाली हार साबित हुई है।
लोकतंत्र जनता का जनादेश रहता है, जनता जो करती है मान श्रद्धेय है। पर सुनील सोनी जी को बधाई है, कोई जनता ने जिताया है। चुनाव में हार जीत लगी रहती है, जीतता है हारता है, तो हम लोग प्रयास करेंगे। 40,000 लोगों ने मुझे मत दिया है तो मैं जनता के बीच मौजूद रहूं। और।
ईवीएम को संदेह से परे नहीं देखा जा सकता। वो तो उतना ही वो लोग अपना उसको सेटिंग करते हैं जितना लोगों को विश्वास में भी लिया जा सके और उनको सफलता भी हासिल हो जाए।
रायपुर दक्षिण विधानसभा सीट पर भाजपा और congress दोनों दलों ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी थी। बीजेपी के लिए यह उनकी साख का सवाल था, वहीं congress परिवर्तन की उम्मीद लगा रही थी। बहरहाल रायपुर दक्षिण की जनता ने बीजेपी प्रत्याशी को ही अपना सिरमौर बना लिया है, तो congress को एक बार फिर आत्ममंथन का मौका दे दिया है। रायपुर से स्वराज एक्सप्रेस संवाददाता दिलीप साहू की रिपोर्ट।
इस पर ज्यादा चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं राजीव चक्रवर्ती जी हैं, बीजेपी प्रवक्ता हैं, सुरेंद्र वर्मा जी हैं, congress प्रवक्ता हैं, डॉक्टर अजय चंद्राकर जी हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं। आप तीनों का ही बहुत बहुत स्वागत है स्वराज एक्सप्रेस में। माफ कीजिएगा, बीजेपी प्रवक्ता KS Chauhan जी हमारे साथ हैं। KS Chauhan जी, पहले तो जीत की बहुत बहुत बधाई, आपके प्रत्याशी ने जीत दर्ज की है, भारी बहुमत से जीत दर्ज की है। इस जीत का श्रेय किसे देगी बीजेपी?
इस रायपुर की दक्षिण सीट की बहुत इको हो रही है आवाज। रायपुर की दक्षिण की जनता को ये पूरी जीत समर्पित है, पूरी छत्तीसगढ़ की जनता को ये जीत समर्पित है। और दूसरी बात यह है कि इसका श्रेय और इसका कारण एक ही है, और वो है जनता की जागरूकता।
जी
क्योंकि जनता जो होती है वो किसी भी पार्टी के पक्ष में नहीं होती है, किसी भी जनप्रतिनिधि के पक्ष में नहीं होती है। हमेशा जनता उसके पक्ष में होती है जो उसके पक्ष में होता है। वो जनता ये देखती है कि हमारे लिए उचित क्या है, हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए, हमारे प्रदेश के लिए, हमारे देश के लिए क्या उचित है, उसको जाके जनता वोट दे के आती है। इससे और आप ये खुद देख लीजिए कि जितने congress पार्टी को वोट नहीं मिले, उससे उसके ज्यादा अंतर से हम लोग जीते हैं। इसका मतलब क्या है? और ये अपेक्षित है, मतलब ये अपेक्षा थी हमारे को, क्योंकि हम अगर पिछले 11 महीने के भी परिणाम देखेंगे, 67,000 से हम लोग जीते थे। उसके बाद फिर से जब बृजमोहन अग्रवाल जी लोकसभा चुनाव लड़ रहे थे तो हम लोग दक्षिण की सीट से 80,000 से लीड कर रहे थे, 80,000 प्लस से लीड कर रहे थे। और उसके बाद नोन चेहरा थे सुनील सोनी जी। सुनील सोनी जी जो भी चुनाव लड़े हैं आज तक कोई भी चुनाव नहीं हारे।
जी
और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी का एक 11 महीने का कार्यकाल, ये कोई भी कांग्रेसी प्रवक्ता या कोई भी कांग्रेसी नेता ये बोलने में आज आज बिल्कुल संकोच कर रहा होगा कि ये जीत भारतीय जनता पार्टी के कारण आ गई। ये साथी प्रवक्ता बैठे हुए हैं हमारे, ये भी अभी बोलेंगे जी।
जी बिल्कुल बिल्कुल। के एस चौहान जी हमारे साथ सुरेंद्र वर्मा जी हैं, congress प्रवक्ता हैं। सुरेंद्र वर्मा जी, आपके प्रत्याशी को हार का सामना करना पड़ा है, कहां कमी रह गई, किस वजह से हार का सामना करना पड़ा है congress को?
अरुण जी, इसमें कोई संदेह नहीं है कि रायपुर दक्षिण की जनता ने भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी पर विश्वास जताया। शुभकामनाएं देते हैं सुनील सोनी को कि उनको रायपुर दक्षिण की जनता ने एक अवसर दिया है। और जैसा कि ये दावा कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी जो है वो अभी 15 दिन पहले क्या स्थिति थी ये बता दें। भारतीय जनता पार्टी वहां रायपुर दक्षिण में कहीं नहीं थी।
जी
पूरा मैनेजमेंट से लेके पूरे सूत्रधार जो है वो बृजमोहन अग्रवाल थे। देश में पहली बार ऐसा दूसरा उदाहरण नहीं मिलेगा अरुण जी कि प्रत्याशी के जगह में बृजमोहन अग्रवाल का फोटो रहे।
जी।
पूरा सब कुछ जो है, अजय चंद्राकर जी वरिष्ठ राजनीतिक विश्लेषक है, वहां भाजपा कहीं मैदान पर नहीं थी। अभी श्रेय लेने के लिए मुख्यमंत्री जी आ रहे हैं, श्याम बिहारी जायसवाल जो स्वास्थ्य मंत्री है, जिनके खुद के क्षेत्र में लोकसभा चुनाव में भाजपा पिछड़ी है, वो ये उछल उछल के श्रेय ले रहे हैं। तो इनको ये नहीं भूलना चाहिए कि जब आप श्रेय ले रहे हैं तो ये भी देखिए कि झारखंड में क्या स्थिति हुई, मध्य प्रदेश में भी डबल इंजन की सरकार है, राजस्थान में
सुरेंद्र जी, आपके महापौर एजाज ढेबर के वार्ड में भी बीजेपी आगे रही है, आपके महापौर के वार्ड में भी बीजेपी प्रत्याशी आगे रहा है।
देखिए अरुण जी,
जी
आप एग्जिट पोल से लेकर तमाम राजनीतिक हवाएं जो है 2 दिन पहले तक जो थी, परिणाम उसके विपरीत आए हैं, इससे आप इनकार नहीं कर सकते। लेकिन आज जो है आरोप प्रत्यारोप का दिन नहीं है। मैं तो शुभकामनाएं दिया और जिस प्रकार से ये दावे कर रहे हैं, सुनील सोनी के कार्यकाल की क्या उपलब्धि थी पूरे चुनाव के अभियान के दौरान तो बता नहीं पाए। तो अब कम से कम जनता ने अवसर दिया है, मंत्री बना ले उनको।
सुरेंद्र जी, तो हार का ठीकरा किस पे फोड़ा जाएगा? सुरेंद्र जी, हार का ठीकरा किसके ऊपर फोड़ा जाएगा?
ना ना, ठीकरा फोड़ने की बात नहीं है। देखिए, हार और जीत होती है, उसकी एक अलग प्रक्रिया है, समीक्षा होती है, बैठकें होती है, कार्यकर्ताओं से फीडबैक लिया जाता है, वो होगा।
जी
और ठीकरा फोड़ने की क्या बात है, ये उपलब्धि ले रहे हैं। इसी उपचुनाव में आप देख रहे हैं जो है किस प्रकार से भाजपा के खिलाफ भी परिणाम आए हैं। केरल में जो है प्रियंका जी 9 लाख में से 6.5 लाख वोट उनको मिले, भाजपा को तो 1 लाख वोट मिला है, तो उसका क्रेडिट ये किसको देंगे? 4.5 लाख से ज्यादा की लीड मिली, सबसे बड़ी लीड आज के चुनाव परिणाम में प्रियंका जी की थी, प्रधानमंत्री की लीड से 4 गुना ज्यादा लीड उनकी है। तो जब ये एक तरफ बात करते हैं श्रेय लेने का, तो जिम्मेदारी भी लेनी चाहिए।
सुरेंद्र जी, आप ये मानते हैं कि congress कहीं ना कहीं अपनी बात जनता तक पहुंचाने में सक्षम नहीं रह पाई, जनता तक अपनी बात और वादे congress नहीं पहुंचा पाई, इसका फायदा बीजेपी को मिला?
अरुण जी, ये तो समीक्षा का विषय है और ये मैं नहीं मानता कि congress के में इस प्रकार से कोई कमी रही है। हमारे कार्यकर्ताओं ने, हमारे नेताओं ने एकजुट होकर काम किया। ये आप आंकड़े देख लीजिए। निश्चित तौर पर मैंने तो बधाई भी दिया भाजपा के प्रत्याशी को, लेकिन अभी 11 महीने पहले जो चुनाव हुए थे, भाजपा को 4.33% वोट कम हुआ है भाजपा का, और 11 महीने के भीतर ही congress के वोट परसेंट जो है 4.8% बढ़े हैं।
आवाज नहीं आ रही है।
तो ये जो है ये भी आंकड़े हैं। निश्चित तौर पर हमारी अपेक्षा के अनुरूप परिणाम नहीं रहे, लेकिन 11 महीने के भीतर ये सरकार इतनी अलोकप्रिय हो गई है कि वोट में 5-5% छत्तीसगढ़ में मार्जिन जो होता है 1-1.5% से ज्यादा का नहीं होता ओवरऑल 90 सीट पे अगर ले तो अरुण जी, लेकिन 11 महीने के भीतर ये सरकार इतनी अलोकप्रिय हो गई है कि केवल रायपुर दक्षिण में 4.8%, लगभग 5% का वोट जो है उसमें गिरावट भाजपा के में आया है। तो यह कहना कि congress सही ढंग से नहीं पहुंचा पाई, मैं समझता हूं कि यह उचित नहीं है।
जी बिल्कुल, हमारे साथ डॉक्टर अजय चंद्राकर जी हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं।
कारणों की समीक्षा होगी, निश्चित तौर पर कार्यकर्ताओं से फीडबैक लिए जाएंगे।
सुरेंद्र जी रोकना चाहूंगा, अजय चंद्राकर जी हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं। अजय जी, रायपुर दक्षिण सीट की बात कर लेते हैं। आप बीजेपी ने भारी बहुमत से जीत दर्ज की है, वहीं congress को हार का सामना करना पड़ा है। क्या वजह रही है कि किस वजह से congress वहां हारी और बीजेपी को इतने भारी बहुमत से बीजेपी का प्रत्याशी वहां जीत पाया है? अजय जी।
बिल्कुल, पहली बात तो यह है कि यह विधानसभा पहले रायपुर शहर के नाम से जाना जाता था, उसके बाद परिसीमन हुआ और 2008 से यह दक्षिण विधानसभा के रूप में आया। लेकिन आज के चुनाव को लें तो बीजेपी लगातार 9 बार वहां से चुनाव जीती है, ये कह सकते हैं रायपुर शहर और इसको मिलाकर एक दक्षिण को। लेकिन इतनी बड़ी बड़ी जीत हुई है, ऐसा नहीं है कि पिछले चुनाव में modi महंत जी के साथ जो चुनाव में फाइट किए थे उसमें बड़ी लीड हुई थी। मूल बात तो यह है कि एक तो यह अर्बन एरिया जहां पर बीजेपी काफी मजबूत रही है, और दूसरी बात है छत्तीसगढ़ की राजनीति में बीजेपी के दृष्टिकोण से बृजमोहन बहुत बड़े कद के नेता रहे हैं। उनका अन्य नेताओं के साथ नैसर्गिक तुलना नहीं हो सकता। उनका कह सकते हैं कि राजनीतिक सफर अलग ही आयाम का रहा है और जनता के साथ रहा, यह सब महत्वपूर्ण है अभी भी। लेकिन बीजेपी को यहाँ सफलता मिली है। congress यह मान करके चलती थी कि उनके लिए यह सीट काफी कठिन सीट है, फिर भी एक युवा को अवसर दिए और वो युवा एक प्रकार से हम कह सकते हैं पिछले चुनाव को आप देखिएगा तो पिछले चुनाव के लीड को congress के दृष्टिकोण से कम करने में वो सफल रहे। लेकिन यह चिंता का विषय है, दोनों, एक पूर्व महापौर और एक वर्तमान समय के महापौर, दोनों के बारे में अगर congress पिछड़ती हुई नजर आ रही है तो congress संगठन को, congress पार्टी को, congress के कार्यकर्ताओं को इसके ऊपर काफी वैचारिक मंथन करना चाहिए। अरुण जी।
जी बिल्कुल, हमारे साथ अब बीजेपी प्रवक्ता के.एस. चौहान जी भी हैं। के.एस. चौहान जी, congress जिस तरीके से कह रही कि पहले वहां पर कुछ नहीं था, बीजेपी के पाले में गेंद नहीं थी, हवा भी नहीं थी, आपके तो बृजमोहन अग्रवाल पालनहारे साबित हुए, बृजमोहन अग्रवाल ना होते तो हो सकता था कि बीजेपी वहां जीत भी नहीं पाती।
क्षमा कीजिए, आवाज नहीं आ रही आपकी।
मेरी आवाज अब आपके पास आ रही है के.एस. चौहान जी?
आ रही है, अभी आ रही है, अभी आ रही
जी। congress कह रही कि पहले बीजेपी का वहां कोई इतना वर्चस्व नहीं था, हवा नहीं थी, कोई कह नहीं रहा था कि बीजेपी जीते ही, congress के पक्ष में माहौल था, लेकिन बृजमोहन अग्रवाल जो आपके पालनहारे साबित हुए, उनके फोटो लगाने की वजह से आपको फायदा हुआ है, उन्हीं की वजह से जीत दर्ज कर पाई है बीजेपी वहां पर।
है। देखिए <clears throat> Arun ji, दक्षिण रायपुर की जो जनता है वो बहुत ही ज्यादा समझदार है और बहुत ही ज्यादा जागरूक है।
जी,
अब मैं आ जाऊं कि आंकड़ों के बारे में, तो पिछले 34 सालों से दक्षिण की जनता भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद देते हुए आ रही है। बृजमोहन जी को आठ बार उन्होंने विधायक बनाया और 2023 में उनको 67,000 वोटों से उन्होंने जीताया।
जी।
उसके बाद 80,000 वोट प्लस किए 5 महीने के बाद। लेकिन पिछले 5 बार का लोकसभा का आप रिकॉर्ड देखेंगे, पिछले 5 बार का, तो दक्षिण की जनता ने लगभग 35,000 प्लस से लीड दी आई है हर एक प्रत्याशी को भारतीय जनता पार्टी के।
जी,
रायपुर का पिछली 5 बार में हम जीतते हुए आए हैं और 35,000 वोट प्लस मिला हुआ है हमारे को। तो ये आप नहीं बोल सकते, ये भारतीय जनता पार्टी की जीत है और इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण है कि जनता जागरूक हो चुकी है। वो ये समझती है कि हमारा जो वोट जा रहा है वो किसको जा रहा है और क्यों हम देने जाए और क्या फायदा है हमारे को और हमारा आगे भविष्य कैसा रहेगा।
जी।
तो ये सभी चीजें देख के आज से 15 दिन पहले देख लीजिए या 1 महीना पहले देख लीजिए या 2 महीना पहले देख लीजिए, जब से ये डिक्लेयर हुआ है चुनाव तब से ही हमारे को मालूम था कि ये हम बहुत ही अच्छे अंतराल से जीतेंगे। हमने पूरा बोला। अभी जो ये सुरेंद्र वर्मा जी बोल रहे हैं, इनके स्वर जो है ये 7-8 घंटे पहले इनकी भाषा कुछ और थी।
जी
अभी भाषा कुछ और हो गई है, अभी ये कारण बताने लग गए। अभी मेरे को ये समझ में नहीं आता है कि क्या दक्षिण की जो जनता है वो अपना भला बुरा समझ सकती है कि नहीं समझ सकती है? क्या वो आपको बताने की जरूरत नहीं है या हमारे को बताने की जरूरत नहीं है? वहां की जनता बहुत ज्यादा जागरूक है, वो अपने आप वहां पर जाके वोट दे के आई है। और अभी बड़े बड़े पुल बांध रहे थे प्रियंका वाड्रा से, हम बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हैं उनको जो जीती है वो। लेकिन एक शब्द वो महाराष्ट्र के चुनाव में भी देख लेते महाराज कि महाराष्ट्र का चुनाव आपने देखा ही नहीं, जहां पर 149 जगह में भारतीय जनता पार्टी लड़ी और लगभग 125-26 उसने जीती।
के एस चौहान जी, बिल्कुल इस तरीके से ये भी नहीं कह सकते कि जनता ने congress को नकार दिया है, क्योंकि एमपी की बात करें तो विजयपुर सीट पर congress ने जीत दर्ज की है, यहाँ पर बीजेपी के वन मंत्री चुनाव हारे हैं।
आप अरुण जी, एक और चीज, जितनी congress को वहां पर सीट मिली है ना, जितनी congress को वहां पर सीट मिली है उससे 6 गुना ज्यादा भारतीय जनता पार्टी को सीट मिली है, 6 गुना ज्यादा।
जी
और जितने इनके सहयोगी दल को मिला के सीट मिली है ना, उससे डबल सीट बस सिर्फ अकेले भारतीय जनता पार्टी को मिली है। तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? क्या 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 था कि जनता जागरूक नहीं है, जनता अपना फायदा नहीं चाहती, कि जनता कुछ भी बोलने चल गई है। 7-8 घंटे पहले आप लोग का ये जो टोन थी वो कहां चले गए? ये आपके कारण कहां छुप गए थे? ये कारण क्यों नहीं बताए गए? क्यों बरगलाने, पहले तो बहुत 10-15 दिन पहले बरगलाने की कोशिश की गई, वो कुशासन है कुशासन है। अभी क्या हो गया? जैसे ही ये परिणाम आए हैं, ये कुशासन है, ये ऐसा है वैसा है। छत्तीसगढ़ में क्या छत्तीसगढ़ की जनता ने वोट देके नहीं आई? छत्तीसगढ़ की जनता वोट देके आई है और उसको मालूम है, और आप लोग से ज्यादा समझदार है और उसको ये मालूम है कि कोई भी बरगलाए, हम लोग जानते हैं कि स्थिति क्या है, इसीलिए आपको उखाड़ के फेंक दिया छत्तीसगढ़ की जनता।
जी बिल्कुल बिल्कुल के एस चौहान जी, सुरेंद्र वर्मा जी हैं, congress प्रवक्ता हैं। सुरेंद्र जी, छत्तीसगढ़ की जनता अब जागरूक हो चुकी है, आपने बरगलाने की कोशिश की लेकिन जनता बरगलाई नहीं, जनता ने बीजेपी को वोट दिए, क्योंकि छत्तीसगढ़ में सुशासन है, छत्तीसगढ़ की योजना, सरकार की जो योजना है उनका लाभ जनता को मिल रहा है, जनता ने वोट किया है। सुरेंद्र जी।
अरुण जी, कौन सी योजना का लाभ मिल रहा है? 500 रुपये में गैस सिलेंडर देने का वादा था, 1 लाख नई नौकरी का वादा था, 100 दिन में अनियमित कर्मचारियों को नियमित करने का वादा था। कौन सा वादा ये पूरा किया? मूल बात, भाजपा के प्रवक्ता खुद ही अपने सरकार की, अपनी नीतियों की और भाजपा का जो चरित्र है अपने कद्दावर नेता और कार्यकर्ताओं के हक का गला घोटने का, वो साबित कर रहे हैं। ये खुद ही कह रहे हैं कि रायपुर दक्षिण में लोकसभा चुनाव में औसत 35,000 वोट मिलते हैं और बृजमोहन अग्रवाल जी की लीड 68,000 थी पिछले चुनाव में, उससे तो 20,000 कम हुआ है ना।
तो भारतीय जनता पार्टी की मजबूरी है रायपुर दक्षिण में बृजमोहन को आगे करना। 2001 में जब नेता प्रतिपक्ष नहीं बनाए गए थे तो जो आगजनी हुई भाजपा कार्यालय में, जो गाड़ियां जलाई गई लखीराम अग्रवाल की, जो उस समय तत्कालीन जो है प्रभारी थे modi जी, जो आज प्रधानमंत्री है, उनको जान बचाने टेबल के नीचे छुपना पड़ा था, भागे थे, उसके परिणाम स्वरूप उनका बहिष्करण भी हुआ था, उनको निलंबित किया गया था। अगले चुनाव में फिर मजबूर होकर उनको टिकट दिए। तो ये तो बड़ा स्पष्ट है अरुण जी कि रायपुर दक्षिण में केवल बृजमोहन अग्रवाल है, भाजपा नहीं है। और दूसरी बात, ये अभी अहंकार की बात कर रहे थे, तो भारतीय जनता पार्टी के नेता, ये
क्या congress के पास बृजमोहन अग्रवाल का तोड़ नहीं था? सुरेंद्र वर्मा जी, क्या congress के पास बृजमोहन अग्रवाल का तोड़ नहीं था?
हमारी पार्टी ने तो अरुण जी
जी,
हमारी पार्टी ने तो हर बार नए प्रत्याशी को मौका दिया। युवा है आकाश, NSUI के प्रदेश अध्यक्ष रहे, यूथ congress के वर्तमान में प्रदेश अध्यक्ष है। हमारी पार्टी ने तो नए लोगों को अवसर दिया। फिर भाजपा की क्या मजबूरी थी कि जिसको निलंबित किया गया था नेता प्रतिपक्ष के चुनाव में 2001 में, उसी पर आज तक ये टिके हुए हैं। तो ये तो मजबूरी तो भाजपा की है।
भाजपा की मजबूरी नहीं कहेंगे क्योंकि उनके प्रत्याशी ने जीत दर्ज की है, कहीं ना कहीं
दूसरी बात जो है ये दूसरी बात अरुण जी,
जनता ने आशीर्वाद दिया है उन्हें, तब जीत दर्ज की है।
देखिए अरुण जी एक बात ये कह रहे थे चौहान जी, केएस चौहान जी, महाराष्ट्र देखिए महाराष्ट्र चुनाव की ये बात कर रहे थे।
जी,
आपने भी देखा कि राजनीतिक हवाएं कैसे चल रही थी, जो परिणाम आए हैं वो उसके ठीक विपरीत हैं। और बहुत साफ सुथरी भाषा में धनेंद्र साहू जी वरिष्ठ नेता है congress के, उन्होंने कह दिया ये
तो क्या कहना चाहते हैं बीजेपी ने कहीं, सुरेंद्र जी क्या कहना चाहते हैं, बीजेपी ने गोलमाल किया है
महाराष्ट्र के नतीजे हैं, महाराष्ट्र के नतीजे हैं वो ना देश की जनता स्वीकार कर पा रही है ना महाराष्ट्र की। एकनाथ शिंदे जैसे दागी नेता जिनको खुद के अपने सीट का भरोसा नहीं था, 60 लोग जीत जाएं। अजीत पवार जिन्होंने स्वीकार किया था कि अडानी उनके गठबंधन की मीटिंग लेते हैं, धारावी का 1 लाख करोड़ का प्रोजेक्ट है, वो तो परिणाम में दिख रहा है।
तो इस बार ईवीएम पे ठीकरा तो नहीं फोड़ना है, ईवीएम को दोष तो नहीं देना है सुरेंद्र वर्मा जी?
तो इलेक्शन कमीशन को जो है 17 सीटें आंकड़े मिलान करके जारी करना चाहिए। ईवीएम अरुण जी, ईवीएम जो है उस पर भरोसा पहले भी नहीं था, अब भी नहीं है, आगे भी नहीं रहेगा। वो निर्वाचन आयोग का दायित्व है। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के अधिनायकवाद में निर्वाचन कमीशन के नियुक्ति का जो फार्मूला बदला गया, सुप्रीम कोर्ट के जज को बाहर करके अपने मंत्री को शामिल किए, 3 में से 2 भाजपाई, उसके बाद ईवीएम कंपनी बनाने वाली और ईवीएम में जो सॉफ्टवेयर यूज होता है वो भी बनाने वाली, अपलोड करने वाली कंपनी में कितने संघी भाजपाई डायरेक्टर ने बताया।
एक सेकंड मेरे को दीजिए, एक सेकंड।
ठीक है, तो फिर
7 महीने हो गए लोकसभा चुनाव को अरुण जी, आज तक 17 सीट से मिलान करके आंकड़े जारी नहीं किए गए।
सुरेंद्र वर्मा जी ईवीएम पर दोष दे रहे हैं आप, झारखंड पे फिर क्या कहेंगे आप? सुरेंद्र वर्मा जी, झारखंड पे क्या कहेंगे फिर आप?
भाई ये तो चोर, अरुण जी, जब चोर चोरी करता है तो एक आध घर छोड़ देता है, ये इनकी मजबूरी है। modi जी के मित्र है, 1 लाख करोड़ का धारावी का प्रोजेक्ट है तो एक घर छोड़ दिए, एक मंत्री को भी बलि का बकरा बना दिए मध्य प्रदेश में।
लेकिन विजयपुर में तो आपका प्रत्याशी जीता है। अगर आप ईवीएम को दोष दे रहे हैं तो विजयपुर में आपका प्रत्याशी जीता है, क्या वहां ईवीएम है नहीं हो पाई थी?
वही तो कह रहा हूं, वन मंत्री थे भाजपा के वन मंत्री। देखिए अरुण जी, ये तो मैंने कहा ना, कुछ जगह इनको दिखाना पड़ेगा, मजबूरी है, वरना देखिए दिन भर आप भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस उपयोग करते हैं
जहां आप जीत जाते हैं वहां दिखाना पड़ता है, जहां आप हार जाते हैं वहां ईवीएम को दोष देते हैं। सुरेंद्र जी, जहां आप हार जाते हैं वहां ईवीएम का दोष है, जहां जीत जाते हैं वहां
ना। मेरा आपसे सवाल है ना अरुण जी, मेरा आप विद्वान पत्रकार हैं, मेरा ये सवाल है, 7 महीने हो गए लोकसभा चुनाव को, जो 17C है, जो अभिकर्ता को प्रमाण पत्र दिए जाते हैं, 99% लोकसभा में, मतलब 443 में 438 लोकसभा ऐसे हैं जहां मिसमैच है, 5,89,000 वोट का फर्क है।
जी जी
और मतदान के दिन जो आंकड़े जारी किए गए थे निर्वाचन के द्वारा, 6 दिन 8 दिन 10 दिन बाद जो है 4% से लेकर 8% तक बढ़ गए।
जी बिल्कुल।
और जब काउंटिंग के टाइम ईवीएम दिन भर उपयोग किया हुआ ईवीएम, आप भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यूज करते हैं, यदि कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो बैटरी से चलता है दिन भर उपयोग करने के बाद 1 महीने बाद उसको खोला जाए तो 99% बैटरी दिखाए, इसका क्या मतलब है आप समझ लीजिए।
सुरेंद्र जी, कर्नाटक की बात करें, कर्नाटक की सारी जो सीटें थी विधानसभा की वो आपकी पार्टी जीती थी बाई इलेक्शन, तो क्या उस पर क्या कहेंगे फिर?
तीन सीटें थी।
वो आप जीते फिर वहां।
मैंने तो पहले भी कहा कि चोर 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 चोरी करता है तो कुछ जगह घर छोड़ के ही करता है ना, हर जगह थोड़ी ना करेगा, लाइन से एक लाइन से पूरा सब जगह कर लिए, तो कुछ तो ये करते हैं
जहां आप जीत जाते वहां चोर चोरी करना छोड़ देता है। ठीक है, हमारे साथ अजय चंद्राकर जी हैं, राजनीतिक विश्लेषक है।
ना। देखिए अरुण जी, पारदर्शिता जरूरी है विश्वसनीयता के लिए।
समय का अभाव है सुरेंद्र जी, रोकना चाहूंगा। के एस चौहान जी आपको रोकना चाहूंगा, सुरेंद्र जी रोकना चाहूंगा, सुरेंद्र जी रोकना चाहूंगा। राजनीतिक विश्लेषक अजय चंद्राकर जी हैं। अजय जी, इस सीट पर congress प्रत्याशी जो शुरू से ही बढ़त नहीं बना पाए और बीजेपी लगातार लीड लेती रही और जो महापौर के वार्ड में भी बीजेपी ने बढ़त ली है, तो क्या congress पूरी दमखम से वहां मैदान में नहीं उतरी थी या फिर congress के जो नेता थे, पदाधिकारी थे, उन्होंने इंटरेस्ट नहीं लिया इस चुनाव में?
देखिए अरुण जी, दक्षिण विधानसभा बीजेपी के लिए बहुत 9 चुनाव से अनुकूल साबित हुआ है। देखिए, दक्षिण विधानसभा की
और अलग अलग क्षेत्र में मतदाताओं का ये लोकतंत्र है।
जी
लोक महापौर वर्तमान समय और वार्ड के नागरिक किस अब के चुनाव में गए, यह
जी
लेकिन यहाँ बात हो रही थी झारखंड महाराष्ट्र।
बात
देखिए अरुण जी, अगर आप निष्पक्ष देखेंगे तो झारखंड की जीत इंडिया गठबंधन की बहुत बड़ी जीत है, भले ही वो छोटा राज्य है।
जी
और जिस तरह से घुसपैठिए की बात वहां पर हो रही थी, तो वहां के आदिवासी जिस ढंग से परिणाम दिए हैं, ये वंडरफुल परिणाम है। लेकिन महाराष्ट्र के दृष्टिकोण से देखें अरुण जी, तो महाराष्ट्र में शरद पवार जी, अजीत पवार।
अजित पवार जी को टारगेट कर रहे थे, उद्धव जी एकनाथ शिंदे जी को टारगेट कर रहे थे, congress वहां पर संविधान का विषय और साथ ही साथ जाति जनगणना को उठा रही थी।
जी अजय जी, समय का अभाव है, छत्तीसगढ़ की बात कर ली जाए क्योंकि छत्तीसगढ़ सीट पे जो हुआ है चौंकाने वाला है।
ठीक ठीक, नहीं चौंकाने वाला नहीं है, ये बीजेपी का गढ़ रहा है और बीजेपी 9-9 चुनाव वहां जीती है, तो चौंकाने वाला परिणाम नहीं है, ये तो बीजेपी की परंपरागत सीट है।
जी बिल्कुल, समय का अभाव है। के.एस. चौहान जी हमारे साथ बीजेपी प्रवक्ता जुड़े, आपका बहुत शुक्रिया। सुरेंद्र वर्मा जी हमारे साथ congress प्रवक्ता जुड़े, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। राजनीतिक विश्लेषक डॉक्टर अजय चंद्राकर जी हमारे साथ चर्चा में जुड़े, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। फिलहाल के लिए जनता मांगे जवाब में इतना ही। आप देखते रहिए स्वराज एक्सप्रेस। नमस्कार।